पुलिस अधिकारी ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि एक व्यक्ति की उस समय गोली मार कर हत्या कर दी गई जब वहसो रहा था वहीं बाद में हुई गोली बारी में चार हत्यार बंद लोग मारे गए उन्होंने आगे कहा कि उग्रुवादी जिला मुख्याले से करीब 5 किलोमीटर दूर एक सुनसाने स्थान पर अकेले रहने वाले व्यक्ति के घर में घुसे और उसकी गोली मार कर हत्या कर दी अधिकारी ने बताया कि हत्या के बाद जिला मुख्याले से करीब साथ किलो मीटर दूर पहाडियों में युद्धिरत समुदाय के हत्यार बंद लोगों के बीच भारी गोली बारी हुई जिसमें तीन पहाडी उगरुवादियों सहित चार हत्यार बंद लोगों की मौत हो के घायल होने के बाद सुरक्षबलों ने ये कारवाई की यह अभियान शुकरवार को चुराचानपुर जिले के मुआलसांग और लाइका मुआलसो गाउं में चलाया गया उगरुवादियों ने बिश्नुपुर जिले में दो जगहों पर लंबी दूरी के रॉकेट दागे इन हमलों में एक में बुज़ुर्ख व्यक्ति की मौत हो गई और छेयने नागरी खायर हो गई पुलिस जलों सुरक्षबलों ने पास के पहड़ी लागों में सगन तलाश अभियान शुरू किया चुराचानदपुर के मौालसांग गाउं में दो बंकर और लाइका मौालसों गाउं में एक बंकर नश्ट कर दिया गया बिशनुपूर के पुलिस अधिक्षिक सहिद पुलिस अधिकारिक शेतर में पहुंचे तो संदिक्द उग्रवादियों ने उन पर गोली बारी की लेकिन पुलिस दन ने जवाबी कारवाई की और उग्रवादियों के हमले को विफल कर दिया इसे पहले मणीपूर के विशनुपूर और इमपाल पुर्वी जिले के कई इलाकों में कई ड्रून देखे जाने के बाद लोगों ने शुकरवाद रात अपने घरों की लाइटे बंद कर दी थी अधिकारियों ने ये जानकारी दी इस अपतहा के शुरुआत में इमपाल पुर्वी जिले के पुआखो थोलाई था भी शान्तिपूर में कई ड्रून देखे गए जिसे लोगों में दहशत फैल गए घबराय ग्रामीडों ने घरों की लाइटे बंद कर दी एक अधिकारी ने बताये कि सुरक्षबल बड़े समुहों के आवजाही पर नजर रखने के लिए आसपास के खशित्रों में हाई अलर्ट पर है